नमस्कार, Healthyho में आपका स्वागत है। आज हम बात करने जा रहे हैं कुछ एक कॉमन डिजीज़ के बारे में, जैसे कि वेदर चेंज हो रहा है, टेम्परेचर अप होता जा रहा है, तो ये बड़ा अच्छा समय होता है बैक्टीरिया और वायरस को ग्रो करने के लिए। बहुत ही फेवरेबल कंडीशंस उनकी इस समय पर होती हैं। और जनरली इन दिनों में जो आने वाली बीमारियां होती हैं उसमें सबसे मेन होता है डायरिया, एक्यूट गैस्ट्रोएंटराइटिस जिसको हम बोलते हैं। उसके अलावा हेपेटाइटिस, Jaundice जिसको बोलते हैं, या टाइफाइड, ये बड़ी कॉमन सी डिजीज़ होती हैं और बहुत जल्दी स्प्रेड भी होने वाली डिजीज़ होती है। तो आज हम एक्यूट गैस्ट्रोएंटराइटिस के बारे में बात करना चाहेंगे, डायरिया जिसको जनरली हम बोलते हैं। आपको बताया, किसी भी डिजीज़ को समझने के लिए उसमें तीन चार स्टेप हैं जो मुझे लगता है कि हमें समझ लेने चाहिए, तो हमें उसको अंडरस्टैंड करने में बड़ा इजी हो जाता है। पहला, ये बीमारी क्या है, किस वजह से होती है, और हो गई तो उसके Symptoms क्या हैं, और Symptoms हैं तो हमें Treatment क्या लेना है, और फाइनली उसके प्रोग्नोसिस क्या होने जा रहे हैं। तो इसी क्लासिफिकेशन में हम चलते हैं। तो एक्यूट गैस्ट्रोएंटराइटिस ये एक इंटेस्टाइनल बीमारी है जिसके अंदर बैक्टीरिया या वायरल कोई भी कॉज हो सकता है जो आपके इंटेस्टाइन को इफेक्ट करता है, उसके अंदर इन्फेक्शन पैदा कर देता है, इन्फ्लेमेशन पैदा कर देता है। उससे होता क्या है कि इंटेस्टाइन की जो सकिंग पावर है वो और बाकी सारे डिसऑर्डर्स उसके अंदर हो जाते हैं, तो आपको लूज स्टूल बहुत ज़्यादा होने लगते हैं या फिर वॉमिटिंग्स आपका होने लगेंगी। जनरली ये लोग इसको बहुत सीरियसली नहीं लेते हैं, लेकिन आपको मैं बताऊं कि बहुत मैक्सिमम नंबर ऑफ डेथ्स हमारे देश में सिर्फ इसी बीमारी से हो जाती है। कहाँ से आती है? जनरली कंटामिनेटेड फूड या पानी। कभी भी आप गंदा खाना खा लेंगे या पानी आप कहीं से गंदा पी लेंगे, गंदा नोट सेंस के वो गंदा दिखने में है, आप किसी अच्छी जगह पर खाना खा रहे हैं लेकिन वो रखा हुआ खाना था, उसके अंदर वो ग्रो कर चुके बैक्टीरिया, या पानी कोई ऐसा था जो अच्छी जगह से नहीं लिया गया, आपने पी लिया, तो it will entered in your body और वो अपना शुरू करेंगे। फिर इसमें आपकी कंप्लेंट्स क्या होंगी, आपको क्या परेशानी होगी। गैस्ट्रोएंटराइटिस में सबसे पहले आपको अनईजीनेस फील होगा, वीकनेस सी फील होने लगेगी, काम करने का मन नहीं करेगा बड़ी इनिशियल स्टेज में। उसके बाद आपको loose stool, it can be watery, और ये दिन में चार पाँच भी हो सकते हैं और दिन में चालीस पचास भी हो सकते हैं, it's depend on severity. Vomitings, पहले नौजिया होगा, खाने का मन नहीं करेगा, उल्टी आने का मन कर, फिर वॉमिटिंग्स स्टार्ट हो जाएंगे। ये दो बहुत ही कॉमन से Symptoms होंगे। साथ में Fever डेफिनेटली, पेट में दर्द, और ये सब Symptoms आने के बाद आप ये समझ लीजिए कि आप इन्फेक्टेड हो चुके हैं।
अब चलते हैं आगे, इन्फेक्शन हो गया तो अब करना क्या है। देखिए, एक तो होम रेमेडीज़ हैं जो आप बहुत इनिशियल स्टेज पर, दुनिया भर की बातें हमारे यहाँ होती हैं, होम रेमेडीज़ सबके पास होती हैं, उनको आप ट्राई करें, लेकिन बहुत ही लिमिटेड टाइम पीरियड में, क्योंकि अल्टीमेटली आपको ट्रीट करने वाला आपका फिजिशियन, आपका डॉक्टर, जो भी आपके फैमिली है, वो उसको आपको इमीडिएटली कंसल्ट कर लेना चाहिए, क्योंकि डिपेंड करता है सीवियरिटी के ऊपर, mode of treatment as per severity वो चेंज होता चला जाएगा। कॉम्प्लिकेशंस क्या हो सकते हैं ये आपको जानना ज़रूरी है। कॉम्प्लिकेशन ये हो सकते हैं कि जब कंटिन्यूसली आपको लूज स्टूल और वॉमिटिंग्स चल रहे होंगे तो डेफिनेटली बॉडी के अंदर पानी की कमी होनी शुरू हो जाएगी। तो सबसे पहला काम आप क्या करें, घर पे ओ आर एस लें, शिकंजी लें with black salt, oral intake अपना बनाए रखें मैक्सिमम। नहीं बन सक रहा है आपका तो go for your doctor, admitted, whatever they are advising you, जो आपका डॉक्टर कहे उसको फॉलो करें, क्योंकि अगर पानी आपके शरीर में कम हो रहा है तो आपका पूरा मेटाबॉलिक सिस्टम चेंज हो जाएगा और एक लेवल जब सीवियर में चले जाते हैं तो मेटाबॉलिक एसिडोसिस तक आपको हो जाता है, which is lead to death. Can you imagine, एक सिंपल सी चीज़ जो शुरू हुई थी वो आपको कहाँ तक ले जा सकती है। तो बी कॉन्शियस ऑलवेज, कभी भी किसी भी डिजीज़ को, नॉट यही वाली, किसी भी बीमारी को कभी हल्के में आप ना लें, उसको एक प्रॉपर चैनल के थ्रू उसमें चलें, डॉक्टर से इमीडिएटली आप सलाह लें और उसको फॉलो करें। ट्रीटमेंट क्या होता है इसमें, पहला तो आपने ये तो ले ही लिया, दूसरा डॉक्टर्स के पास जब आप जाएंगे, लीव इट टू डॉक्टर, उसको करने दीजिए, वो आपको फ्लूइड भी देंगे, वो आपको एंटीबायोटिक्स भी देंगे, वो आपको एंटीडायरियल भी देंगे, बहुत सारी चीज़ें आपको लगाएंगे। और once you become better, it's again leave to your doctor कि वो जब बेटर समझेंगे आपको छुट्टी करेंगे, या अगर एडमिट किया है तो, या फिर घर पर ही आप ट्रीट हो रहे हैं with the medicine, I mean tablets form में भी जो होती हैं। फाइनली कहना यही चाहूँगा कि आप बीमारी को कभी हल्के में ना लें और आने वाले समय में, क्योंकि अब टेम्परेचर राइज होना शुरू हो गया है, जैसे मैंने आपको बताया समर सीजन की बड़ी बेसिक डिजीज़ है, तो भी, और बच्चों में स्पेशली ध्यान रखें, बच्चों की बॉडी मैक्सिमम पानी की बनी होती है, मैक्सिमम फ्लूइड लिक्विड्स उनके अंदर होता है और उनके प्रोग्नोसिस अक्सर पुअर होते हैं। सो अगर छोटे बच्चे की बात आपके पास है, नियोनेट्स हैं या थोड़े इन्फेंट्स हैं या इवन आठ दस बारह साल के भी, immediately take to the doctor. उसके अंदर कोई होम रेमेडी या किस तरह की आप अपनी कोशिश न करें।